ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है तुला राशी वालू हो जाओ ते यार क्योंकि अब भगवान शुरदेव के अश्रवाज से 18 दिसंबर से 24 दिसंबर याने कि इन 7 दिनों में सूरज की तरह चमकेगा आपका भग है जद उस तो आपको बता दे भगवान शुरदेव के अश्रवाज से 18 दिसंबर से 24 दिसंबर याने कि इन 7 दिनों में आपको 500 समाचार और बड़ा सर्प्राइज मिलेगा जा दोस्तो आपको बता दें भगवान शुरेदेव के असरवास से आपके लिए 18 दिसंबर से 24 दिसंबर यानिक इन 7 दिनों का समय बहुती अच्छा समय साबित होने वाला है जा दोस्तो इन 7 दिनों में आपको अनेक प्रकार की बड़ी बड़ी खुसकबरियों की प्राप्ति होने वाली है जिससे आपका जीवन बदल जाएगा जा दोस्तो आज की इस वीडियो में आपके 18 दिसंबर से 24 दिसंबर यानिक इन 7 दिनों के शंपून और सटीक रासी फलक के बारे में बताने वाले हैं वीडियो भगवान शुरेदेव के सच्चे वक्त इस वीडियो को एक राइक भी करें कमेंट स्बोक्स में जैज शुरेदेव अवश्य लिकें जिससे भगवान शुरेदेव का इस दिसंबर यानिक इन 7 दिनों का यह महत पपून समय दोस्तो यह समय घर परिवार तथा सम्मंदियों के साथ अच्छा व्यतित होगा अपने संपर्क सूत्रों तथा मित्रों से मेल मुलाकात लाबदायक रहेगी कुछ समय से आप अपने व्यक्तित्में और अधिक शकारात्मक बदलाव लाने का प्रेतन कर रहे हैं उससे आपको शमाजिक वे परिवारिक सरहाना भी राप्ध होगी दोस्तो इस समय आप अपने प्रभाब साली तथा मेठी वानी दोारा दूसरों पर अपना प्रभाब बना लेंगे लोग आपके व्यक्तित्व से प्रभावित भी रहेंगे घर में महत्पपुन व्यक्ति के आगमन से भी किसी महत्पपुन मुद्दे पर विचार विमर्ष भी होगा दोस्तो इस समय आप धन संबंदी कुछ नई नीतियों की योजनाय भी बनाएंगे उसमें सफल भी आप रहेंगे इसलिए प्रियासरत आपको रहना आवशक है दोस्तो परिवारिक शुवदाओं पर भी खर्च होगा किसी नजदी की मित्र के यहां धर्मिक समारों में जाने का भी आपको अबसर भी मिलेगा जा दोस्तो इस समय निवेस संबंदी बने रहने से दिक्त आपको महसूस नहीं होगी दोस्तो इस समय अचानक ही किसी अंजान व्यक्ति से मुलाकात होगी और आपके लिए बहुती फायदेबंद भी रहेगी अगर कोई प्रॉपर्टी बेचने संबंदित योजना बन रही है तो उस पर द्यान आप केंद्रित रखें दोस्तो विध्यार्ती अपनी पढ़ाई के प्रती पूर्ण एकागर चित रहेंगे दोस्तो साथी साथ यह समय अपने कारे के प्रती पूर्ण रूप से आप समिर्पित रहें दोस्तो इस समय ग्रह किस्तितियां आपके लिए उच्चित भाग्या का निर्मान कर रही हैं इसलिए इनका आप सद्यूप्योग करें कोई परिवारिक धर्मिक भोजन संबंदित योजना भी बनेगी जो आपके लिए बहुती फायदेबंद साबित होगी परन्तु दोस्तो किसी अंजान व्यक्ति से कोई महत्पपूर्ण बातचीत या काम करने से पहले उसके बारे में अच्छी तरह विचार विमर्स तथा जांच पड़ताल आप अवश्च चकरें छोटी सी लापरवाही से आपके साथ धोका दड़ी हो सकती हैं थोड़ा सावध दोस्तो इस समय कभी कभी आत्म केंद्रित होने तता एहम की भावना रखने से आपसी बातचीत में कुछ वाद विवाद होने की भी इस्तिती बन रही हैं दोस्तो अपने इन गुणों का आप शकारात्मक रूप में उप्योग करें तो बहतर प्रणाम आपको प्राप्थ ह दोस्तो इह समय अत्यादिक खर्चों की वजए से आपका बजट भी बिगड़ सकता है इसका अवश्य आप ध्यान रखें घर के किसी व्यक्ति के स्वास्त को लेकर कुछ चिंता रहेगी अपने व्यस्ततम समय में से कुछ समय उनकी देख बाल के लिए भी आप अवश्य न सम्मंदों में खटास उत्पन कर सकता है अपने वहवार में लचीलापन बना कर रखना आपके लिए अति आवश्य चक है जा दोस्तो इस समय किसी वरिष्ट सदस्य के स्वास्त को लेकर जरा से भी लापरवाई आप ना बढ़तें दोस्तो कोट से सम्मंदित कोई मामला आत्मक प्रवर्ती के लोगों के साथ अपना समय आप व्यतीत करें तता कुछ समय एक कांत में बैठकर आत्म चिंतन भी आप अवश्य करें तो आपके लिए लाब प्रद रहेगा दोस्तो अब बात करें लव लाइफ के नजरिये से तो पती पतनी का आपसी सयोग घर खुसनुमा बना कर रखेगा प्रेम संबंद मरियादा पूर्ण रहेंगे परिवारिक सदस्चों के साथ मनुरंजन संबंदी कारों में भी समय व्यतीत होगा तता घर में मेहमानों के आगमन से चहल पहल भरा खुसनुमा माहूल भी रहेगा साती साथ जीवन साती की ऐस वस्त का तथा परिवार का आप अवश्य ध्यान रखें दोस्तों शाथ जास इस समय पती-पत्नी के संबंदो में कुछ घटी-मीटी-नोक-जोक संबंद है परंतु इस से आपसे संबंदों में और अधिक नजिदी के आएंगी दोस्तों परिवार तता व्यवैशाय के बी तो अभी वेवेसाइक गती विदियों में किसी भी प्रकार के परिवर्तन करने की आप चेश्टा ना करें जैसा वर्तमान में चल रहा हैं उस पर ही आप ध्यान केंदरित रखें डौकरी पेशा लोगों को अपना काम बहुती अधिक ध्यान पूर्वक करने की आवश्चता है दोस्तो यह समय अपनी रुकवी पेमेंट कलेक्ट करने तथा आर्थिक इस्तितियों को मजबूत करने पर आप ध्यान केंदरित रखें दोस्तो आपको काफी हद तक सफलता भी प्राप्त होगी दोस्तो नोकरी पेशा वेक्तियों को कोई इस्थान परिवर्तन संबंदी भी मिलने की संभाव ना है दोस्तो यह समय वेवसाय में आंत्रिक सुधार या इस्थान में कुस बदलाव लाने की आवश सकता है और ऐसा करना आपके लिए लाबदायक सावित होगा ओफिस के माहूल में राजनीती जैसी गतिविदियां हो सकती है इसलिए आप थोड़ा स व्यक्ति का योगदान आपके लिए वेवसाय संबंदी कुछ नहीं उपलब्दियां प्रदान करेगा सरकारी शेवारत व्यक्तियों को भी अपने कारे में उचित योगदान देने से कुछ अधिकारियों की सरहना भी प्राप्त होगी जिससे उनको काफी खुसी का अनुब होगा दोस्तों यह समय मार्केटिंग तथा मीडिया से संबंदित सभी काम सुचारू रूप से संपन होते हुए जाएंगे इसलिए पूर्ण रूप से इन कारेयों के प्रती प्रियास रत रहें आर्थिक इस्तिती भी बहतर रहेगी नौकरी पेशा व्यक्तियों का भी प्रपूर्ण संपर्क इस्थापित होंगे और अच्छे ओडर भी मिलने की संभावना है परन्तु अपनी योजनाओं को किसी के समक्ष आप जाहिर ना करें क्योंकि आपके साथ चीटिंग हो सकती हैं सावधान रहें दोस्तों बात करें आपके स्वास्त के नजरिये से तो स्वास्त इस समय आपका ठीक रहेगा परन्तु खान पान और दिंचरिया संयमित रखना आपके लिए अति आवशक हैं दोस्तों साथ चाथ यह समय आप अपने अंदर उर्जा वे आत्म बल की कमी महसूस करेंगे मेडिटेशन वे योग पर भी आप कुछ समय वहतीत करें तो आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा या दोस्तों अपने खान पान पर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें और नियमित आप योग करें प्रणयाम करें स्वस्त रहें